नमस्कार। सभी अभिभावकों को मैं सादर प्रणाम करता हूँ। मैं Deepak Yadav, Paradise Public School से। मैं आपके बीच में इसलिए उपस्थित हूँ क्योंकि मैं भी एक अभिभावक हूँ और मैं अभिभावकों की जो परेशानी है निश्चित रूप से मैं उसको समझता हूँ। एक अभिभावक का सबसे बड़ा लक्ष्य क्या होता है? वो जीवन में कुछ भी करेंगे, कुछ कितना भी कष्ट उठाएंगे, लेकिन एक बच्चे को, अपने बच्चे को अच्छी एजुकेशन दिलाना, उसके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। मैं पुराने दिनों की याद करूं, मेरे घर वालों ने हर अभिभावक ये करता है। शुरुआत में जब कुछ भी नहीं था, चीज़ें नहीं थी, तब भी मुझे पढ़ने के लिए भेजा गया। मैं भी ऐसा ही करूँगा। हम ज़्यादा अच्छे से अच्छा करना चाहते हैं, एजुकेशन के मामले में हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं। लेकिन अब मैं इस कोरोना काल में देखता हूँ तो मुझे स्थिति बदलती हुई नज़र आती है। ऐसा क्यों? देखिए, अभिभावक चाहता यही है कि मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई करे। इस समय जब से कोरोना काल स्टार्ट हुआ, मैं मानता हूँ कि परिस्थितियाँ बदली, पढ़ाई स्कूलें लग नहीं रही हैं, बच्चा स्कूल आ नहीं सकता है तो कैसे पढ़े। देखिए, ये परिवर्तन है, इसको हमने स्वीकार करना ही पड़ेगा। बहुत सारे चेंजेस आए दुनिया में, क्या हम इससे पहले कभी चेंज नहीं आए? बहुत सारी बीमारियां आई, लेकिन हमें इस परिवर्तन को स्वीकार करना पड़ेगा। आप मास्क लगाते हैं, मास्क क्या हम पहले लगाते थे? लेकिन हमने लगाना सीखा। ये सैनिटाइज़र है, क्या हम पहले यूज़ करते थे? नहीं, अब हमने करना सीखा। तो हमें एजुकेशन के लिए भी सीखना पड़ेगा। हमने सीखा, मैंने इस परिवर्तन को, हमारी स्कूल टीम ने इस परिवर्तन को स्वीकार किया और इसमें आगे बढ़े। लॉकडाउन के अगले तीन दिन के अंदर अंदर हमने ऑनलाइन क्लास स्टार्ट करने का प्रावधान बनाया। आपको ऑनलाइन क्लासेस दी गई बच्चों को। मैं मानता हूँ ऑनलाइन क्लासेस में बच्चा स्कूल जाएगा उतना अच्छा नहीं सीखेगा, लेकिन आपको एक बार अंदाज़ा भी है, अगर बच्चा ये कोरोना काल आपको लगा एक महीने दो महीने की बात है, स्कूल खुलेगी तब देख लेंगे। मैं सिर्फ पढ़ाई की बात करने आया हूँ, फीस वीस का कोई मुद्दा नहीं है। हमें छः महीने हो गए आज तक फीस के बारे में सोच नहीं रहे। हमारा पर्पज़ सिर्फ और सिर्फ एक है, बच्चे की अच्छी एजुकेशन, क्योंकि हम अपने रास्ते से नहीं भटके। हमें अच्छी एजुकेशन देनी ही है बच्चे को। आपको लग रहा होगा कि इसलिए कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासेज, स्कूल को फीस चाहिए या खुद के लिए कर रहे हैं। हाँ, मेरा धंधा है, रोजी रोटी है, थोड़ा सा तो मैं इसके लिए सोचता हूँ, बट नहीं, ज़्यादा मैं सोच रहा हूँ मेरे बच्चे के लिए जिसको ऑनलाइन पढ़ाई मिलनी चाहिए। स्कूलें नहीं चलेंगी, टीचर घर बैठ जाएंगे, बच्चे नहीं पढ़ेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नहीं मिलेगी एक साल फीस, बट बच्चे के लिए वो चीज़ अनर्थ हो जाएगा। आपको अंदाज़ा है, आप जब दीवार चिनते हैं घर के अंदर, उसके अंदर आप दीवार चिनते चिनते, मान लीजिए आपका बच्चा यहाँ तक आ गया है, उस दीवार में एक ईंट की पर्दी निकाल दो, उसके ऊपर एक अगली दीवार चालू कर दें, एक साल गायब कर दें बीच की, क्या रुक पाएगी वो? उस दीवार में वो पोल हमेशा सारी ज़िंदगी रहेगी।
तो हम नहीं चाहते हमारे बच्चे के साथ ये गड़बड़ हो और परिवर्तन को स्वीकार करना पड़ेगा। हमने तुरंत स्कूल ऐप डेवलप किया। हम समझते हैं परेशानी बच्चे की, आपकी घर में मोबाइल एक हो सकता है, आपके बच्चे को मोबाइल नहीं उपलब्ध करा सकते हैं अलग से, मत कराइए। हमने स्कूल का ऐप डेवलप कराया। हमने ये सोचा कि क्या बच्चे को हम इस तरह से पढ़ा सकते हैं कि उसका जब मन करे वो तब पढ़े। हम बांधना नहीं चाहते कि 11 बजे क्लास है, 11 बजे घर में आपके कोई रिश्तेदार आ गया वो क्लास लेगा कि उससे मिलेगा। हमने बिल्कुल इस चीज़ को स्वीकार किया। हमने इस तरह से ऐप डेवलप किया, अपने टीचर्स के वीडियो हम उसमें और अच्छे से अच्छा करते जा रहे हैं। हम रोज़ परिवर्तन को स्वीकार करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। आपका सहयोग चाहिए, इसके लिए हम आपसे निवेदन करते हैं। हमने ये सोचा कि बच्चा बुक खोल के पढ़े और उसको ये लगे कि टीचर सामने पढ़ा रहा है, उस वर्चुअल टीचर क्लास को देखे, वो वो वीडियो को देखता है, फिर बिल्कुल देखता है। अगर वो नहीं देखता तो आप कहीं ना कहीं वो गलत कर रहा है। हम आपके सामने वहाँ उपस्थित तो नहीं हो सकते, लेकिन यहाँ से रहते हुए बहुत ज़्यादा जितना अच्छा हो सकता है वो कर सकते हैं। तो आपको ये स्वीकार करना पड़ेगा कि आपके बच्चे को पढ़ना ही पड़ेगा। ऑनलाइन स्टडी आज एक पार्ट है। आपको कोरोना अब नहीं पता कितना लंबा चलने वाला है, स्कूलें खुलेंगी नहीं खुलेंगी कोई अंदाज़ा नहीं है, किसी के पास कोई प्लानिंग नहीं है। एक साल भी बीत गया तो उसका दिमाग वो शून्य हो जाएगा बिल्कुल, ये रिसर्च कहता है, अगर आप पढ़ाई से उसको दूर रखेंगे तो। कहीं ना कहीं आपका एफर्ट ज़रूरी है, हमें साथ चाहिएगा आपका। आप जो परिवर्तन है इसको ज़रूर एक्सेप्ट करें, मैं आपसे निवेदन करता हूँ। तो डिजिटल एजुकेशन, डिजिटलाइजेशन, किसी ने सोचा था घर बैठे हम ऑनलाइन शॉपिंग कर लिया करेंगे, हुआ ना। किसी ने सोचा था कि हमने घर बैठे दूर से वीडियो कॉल कर लिया करेंगे, हमने किया ना। दूर से राइट ब्रदर्स जब उन्होंने एरोप्लेन डेवलप किया था, लोग मजाक कर रहे थे कि ऐसे भी हो सकता है क्या, इतनी भारी चीज़ हवा में कैसे उड़ा देंगे, उड़ी उड़ी ना, परिवर्तन हुआ। आज Online Education के लिए बहुत सारे लोगों को, अभिभावकों को लगता है कि नहीं हो सकता, बट होगा। जिन अभिभावकों ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है, जो सहयोग कर रहे हैं, उनका बच्चा निश्चित रूप से आगे बढ़ेगा, और जो नहीं कर रहे हैं वो पिछड़ जाएंगे। मैं आपको बिल्कुल स्पष्ट बता देना चाहता हूँ। आपको जुड़ना पड़ेगा, Online Education पढ़ना ही पड़ेगा। और ऑप्शन क्या है आपके पास? और स्कूल खुल नहीं रही, अब जो हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया हम उसका स्वागत करते हैं, बिल्कुल हम आपसे उसी अनुपात में फीस लेंगे जो सरकार कह रही है, जो हाई कोर्ट कह रहा है। लेकिन अब ऑनलाइन क्लासेस जिन्होंने ली हैं और नहीं ली हैं, फीस तो उनको वही देनी पड़ेगी। तो आप ऑनलाइन क्लासेस अच्छे से सहयोग करते हुए लीजिए। हमारा जो बच्चा है आपका, वो आज जो कुछ भी है, जो कुछ जानता है, नमस्ते करना जानता है, बात करना जानता है, पढ़ना जानता है, लिखना जानता है, वो सब टीचर की वजह से जानता है। तो प्लीज़ उन टीचर के बारे में सोचिए, मेरे उन टीचर के बारे में सोचिए जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं आपके बच्चे की अच्छी पढ़ाई के लिए, जिन्होंने ये सोच लिया कि स्कूल खुलेंगी तब देखेंगे, एक साल तो अपन ऐसे ही छोड़ देते हैं, घर पे पढ़ लेगा, ट्यूशन पढ़ लेगा, कोई और स्कूल में चला जाएगा, कम फीस पढ़ देगा, कोई फ़ायदा नहीं है।
अगर आप ये सोच के बैठे हैं कि जब चीज़ें ठीक होंगी तब करेंगे, या ये सोच के बैठे हैं कि जो सबके साथ होगा वो हमारे साथ होगा, यही प्रॉब्लम है दुनिया में। जिसने ये सोचा जो सबके साथ होगा हमारे साथ होगा, यहीं से समस्या पैदा होती है। आगे वो इंसान बढ़ा जिन्होंने परिवर्तन को स्वीकार किया। देश आज़ाद होने के समय सब लोगों ने सोच रखा था गुलाम है तो सब हैं, लेकिन कुछ लोग थे जो आगे बढ़ के आए। तो उसी प्रकार से आप उन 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 परिवर्तनकारी लोगों में शामिल होइए, अपने बच्चे को अच्छी एजुकेशन दिलवाने के लिए इस Online Education की मुहिम में शामिल होइए। आपका सहयोग सर्वोपरि है, आपके बिना सहयोग हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं। मैं आपसे हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन करता हूँ, Online Education में बहुत सारे पेरेंट्स, 80% पेरेंट्स सहयोग कर रहे हैं, लेकिन जो 20% भी नहीं कर रहे हैं, मैं आपसे निवेदन करता हूँ आप उस मामले में हमारा सहयोग करें। कोई भी समस्या आप हमसे डिस्कस करते हैं, निश्चित रूप से उसका हल हम बैठ कर निकालेंगे। आप एक बार आइए तो सही। मैं आपके लिए thank you बोलता हूँ जो आपने सपोर्ट दिया है अपने स्कूल को, पैराडाइज़ को। हम आगे भी और अच्छा करते रहेंगे, आपको किसी भी तरह की समस्या नहीं आने देंगे। बच्चे का भविष्य हमारी जिम्मेदारी है और मैं दावे से कहता हूँ कि सबसे अच्छी Online Education भी हम देंगे। Thank you, नमस्कार।